Example 14, यहाँ पे देखिए दो स्टेटमेंट दे रखा है, तो पहले आप स्टेटमेंट 2 को देखिए। यहाँ पे कह रहा है if the angles of elevation of a tower from two points at a distance of A and B from its foot and in the same straight line with it are complementary. कह रहा है कि टावर का जो एंगल ऑफ एलिवेशन है दो पॉइंट से और दोनों पॉइंट का डिस्टेंस दे रखा है, एक का डिस्टेंस है ए और एक का डिस्टेंस है बी टावर के फुट से, और दोनों पॉइंट है जो सेम स्ट्रेट लाइन में है और जो एंगल बना रहा है वो कॉम्प्लीमेंट्री एंगल बना रहा है। तो यहाँ पे देखिए, जैसे मान लेते हैं ए बी एक टावर है और नीचे ग्राउंड हो जाएगा, तो इसी सेम स्ट्रेट लाइन में दो पॉइंट है, मान लीजिए एक पॉइंट यहाँ पे है और एक पॉइंट यहाँ पे है, ये मान लेते हैं सी है और ये डी है, और बोला था कि दोनों पॉइंट का डिस्टेंस है, एक का है ए और एक का है बी इसके फुट से। तो यहाँ पे देखिए टावर का फुट ये होगा, मान लीजिए ये वाला डिस्टेंस है ए और ये वाला डिस्टेंस मान लीजिए बी है। इसके बाद बोला कि दोनों पॉइंट है जो टावर के साथ कॉम्प्लीमेंट्री एंगल बना रहा है, तो यहाँ से दोनों पॉइंट के टावर को टॉप को मैच करिए, तो यहाँ पे एक एंगल ये बन जाएगा और एक एंगल ये बन जाएगा और दोनों एंगल कॉम्प्लीमेंट्री है। यहाँ पे समझिए कि कॉम्प्लीमेंट्री एंगल होता क्या है। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल का मतलब हुआ कि दो एंगल का सम होना चाहिए 90 डिग्री। जैसे सपोज करिए कि एक एंगल है 20 तो सेकंड एंगल कितना होगा 70, तभी ना दोनों का सम 90 आएगा। अगर एक एंगल है 50 तो सेकंड एंगल होगा 40। उसी प्रकार अगर एक एंगल है थीटा तो सेकंड एंगल कितना होगा, तो यहाँ पे देखिए जैसे पहला एंगल था 20 तो दूसरा एंगल कैसे निकला था, तो 90 में से 20 को घटाइए तभी ना दूसरा एंगल आएगा 70। यहाँ पर भी दूसरा एंगल निकालने के लिए 90 में से फर्स्ट एंगल को घटा दीजिए, that means 90 minus 50, तो ये आ जाएगा सेकंड एंगल। यहाँ भी एक एंगल है थीटा तो सेकंड एंगल कितना होगा, तो 90 में से फर्स्ट एंगल को घटा दीजिए, तो यहाँ से 90 में से थीटा को घटाइएगा तो ये आ जाएगा 90 माइनस थीटा, यानी एक एंगल थीटा होगा तो सेकंड एंगल होगा 90 माइनस थीटा। तो यहाँ पे लेट कर लीजिए, ये हो गया थीटा तो ये हो जाएगा 90 माइनस थीटा। आप चाहिए तो इसको भी थीटा तो लेट कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा 90 माइनस थीटा। तो यहाँ पे लेट कर लीजिए, let A B is a tower, यहाँ पे देखिए ए बी एक टावर है, and two point C and D which are at a distance A and B from the foot. करा कि दो पॉइंट है, एक पॉइंट सी है और एक पॉइंट डी है, और दोनों पॉइंट का जो डिस्टेंस है टावर के फुट से, एक पॉइंट का डिस्टेंस है ए और एक पॉइंट का डिस्टेंस है बी। और यहाँ पे हमको बोला था कि यहाँ पे बताइए कि जो टावर का जो हाइट होगा वो अंडर रूट ए बी होगा। तो यहाँ पे टावर का हाइट क्या है, ए बी है। तो यहाँ पे आपको प्रूव करना है A B equal to under root A B, यही चीज़ आपको लाना है। अब यहाँ पे देखिए फिगर में आपको दो ट्रायंगल दिख रहा है, एक ये वाला जिसमें एंगल है 90 माइनस थीटा और एक ट्रायंगल ए बी डी जिसमें एंगल है थीटा। तो बारी बारी से आप दोनों ट्रायंगल में चलिए। तो सबसे पहले इस ट्रायंगल में चलते हैं ए बी सी में।
In triangle A B C, तो ए बी सी में चलेगा तो यहाँ पे देखिए आपको ए बी निकालना है, ये वाला साइड दे रखा है तो टेन लगाइए, क्योंकि ये हो जाएगा पी और ये हो जाएगा बी, तो यहाँ पे लगाइए टेन थीटा, तो टेन थीटा इक्वल टू होगा A B upon B C. ये थीटा के सामने ये पी हो जाएगा तो ये ए बी और ये बेस हो जाएगा बी सी, तो A B upon B C. यहाँ पे पुट करिए वैल्यू, तो ये हो जाएगा टेन, और यहाँ पे देखिए थीटा का वैल्यू कितना है 90 माइनस थीटा, तो यहाँ पे थीटा की जगह पुट करिए 90 माइनस थीटा, और ए बी तो आपको निकालना है तो ए बी की जगह ए बी रहेगा और बी सी का वैल्यू है ए, तो यहाँ पे आ जाएगा ए। अब देखिए टेन नाइन्टी माइनस थीटा, तो ये होता है कॉट थीटा, तो यहाँ पे पुट करिए कॉट थीटा, तो ये हो जाएगा cot theta equal to A B upon A. इसको मान लीजिए इक्वेशन 1। अब चलिए इस ट्रायंगल में ए बी डी में, जिसमें एंगल बढ़ रहा है theta, in triangle A B D, तो ए बी डी में चलेगा तो यहाँ पे लगाइए टेन थीटा, तो टेन थीटा इक्वल टू हो जाएगा A B upon B D, ये पूरा बेस, तो यहाँ पे हो जाएगा tan theta equal to A B upon B D. अब यहाँ पे देखिए एंगल तो थीटा है तो थीटा की जगह थीटा ही रहेगा, तो ये हो जाएगा टेन थीटा इक्वल टू, और ए बी आपको निकालना है तो ए बी की जगह ए बी और बी डी, यहाँ पे देखिए बी डी का वैल्यू क्या है बी है, तो यहाँ पे पुट हो जाएगा बी। इसको मान लीजिए इक्वेशन सेकंड। अब देखिए इक्वेशन 1 और 2 को, इसमें एल एच एस में है कॉट थीटा, इसमें एल एच एस में है टेन थीटा, तो अगर आप कॉट और टेन को मल्टीप्लाई करेगा तो ये 1 आ जाएगा, तो यहाँ पे दोनों इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर दीजिए, इक्वेशन 1 मल्टीप्लाई 2, तो जब 1 मल्टीप्लाई 2 करिएगा तो यहाँ पे एल एच एस को एल एच एस के साथ, तो ये हो जाएगा cot theta into tan theta, और आर एच एस को आर एच एस के साथ, तो ये हो जाएगा A B upon A into A B upon B. तो यहाँ पे देखिए एल एच एस में तो 1 हो जाएगा और आर एच एस में देखिए A B into A B, तो ये हो जाएगा ए बी स्क्वायर और नीचे में ए इंटू बी, तो ये हो जाएगा ए बी। यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करिए तो ए बी का स्क्वायर इक्वल टू हो जाएगा ए बी, तो यहाँ से ए बी का वैल्यू निकालिए, तो ये स्क्वायर इस साइड आएगा तो रूट में कन्वर्ट होगा, तो ये हो जाएगा A B equal to under root A B, और यहीं पे बोला था कि A B equal to under root A B आना चाहिए, तो यहीं तो आया है, यानी स्टेटमेंट 2 सही है। अब देखिए स्टेटमेंट 1 को, इसमें कह रहा है कि if the angle of elevation of the top of a tower from a point at a distance of 9 metre and 16 metre from the base of a tower in the same line are complementary. कह रहा है टावर के टॉप का एंगल ऑफ एलिवेशन दो पॉइंट से और दोनों पॉइंट का डिस्टेंस दे रखा है, एक का है 9 मीटर और एक का है 16 मीटर टावर के बेस से, और दोनों पॉइंट है जो सेम लाइन में है, और ये जो एंगल बना रहा है वो बना रहा है कॉम्प्लीमेंट्री। जैसे यहाँ पे देखिए, मान लीजिए ए बी एक टावर है और यहीं सेम स्ट्रेट लाइन में दो पॉइंट है, मान लेते हैं एक पॉइंट यहाँ है और एक पॉइंट यहाँ, ये मान लीजिए सी है और ये डी है, और यहाँ पे दोनों पॉइंट का डिस्टेंस दे रखा है, एक का 9 मीटर और एक का 16 मीटर, तो ये वाला हो जाएगा 9 मीटर, ये कम है, ये पूरा बड़ा वाला हो जाएगा 16 मीटर।
इसके बाद देखिए कह रहा था कि दोनों पॉइंट है जो टावर के टॉप के साथ जो एंगल बना रहा है वो कॉम्प्लीमेंट्री बना रहा है, तो यहाँ से दोनों पॉइंट को टावर के टॉप से ज्वाइन करिए, तो यहाँ पे एक एंगल ऑफ एलिवेशन ये हो जाएगा और एक एंगल ऑफ एलिवेशन ये हो जाएगा, और दोनों कॉम्प्लीमेंट्री है, मतलब एक एंगल यदि थीटा होगा तो सेकंड एंगल हो जाएगा 90 माइनस थीटा। ये तो आपको आ रहा है समझ में, अभी आपको स्टेटमेंट 2 में भी बताए हैं। तो यहाँ पे बोल रहा है कि then the height of the tower is 12 metre, तो कह रहा है कि इतना के बाद क्या इस हा-, जो टावर का जो हाइट होगा वो 12 मीटर आएगा, यही आपको शो करना है। तो यहाँ पे देखिए जैसे स्टेटमेंट 2 में जो टावर का हाइट ए बी था वो कितना आया था, अंडर रूट ए बी यही आया था ना, और ये वाला डिस्टेंस था ए और ये वाला डिस्टेंस था बी, इस तरीके से था उसमें। तो आप क्या करिए कि स्टेटमेंट 2 का यूज करिए इसमें स्टेटमेंट 1 में, कि क्या स्टेटमेंट 2 का यूज स्टेटमेंट 1 में हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए ए बी इक्वल टू हो जाएगा अंडर रूट ए का वैल्यू यहाँ पे कितना है 9 है और बी का वैल्यू 16 है, तो यहाँ पे पुट करिए 9 इंटू 16 ये हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये 9 से रू-, 9 का रूट निकालिए तो 9 का रूट हो जाएगा 3 और 16 का 4, तो ये हो जाएगा 3 इंटू 4, तो यहाँ पे हो जाएगा A B equal to 12, यानी टावर का हाइट कितना आ गया 12 आ गया। और यहाँ पे बोला भी था कि क्या टावर का हाइट 12 आएगा, तो टावर का हाइट 12 ही आ रहा है, यानी स्टेटमेंट 1 भी सही है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि दोनों स्टेटमेंट सही है, स्टेटमेंट 1 भी और स्टेटमेंट 2 भी। और स्टेटमेंट 2 का यूज यहाँ पे आप देख रहे हैं कि स्टेटमेंट 2 का यूज स्टेटमेंट 1 में हुआ है, तो जब स्टेटमेंट 2 का यूज स्टेटमेंट 1 में होगा तो यहाँ पे हो जाएगा option A. Example 15, statement 1, if the shadow of a vertical pole is 1 upon root three of its height, करा कि यदि वर्टिकल पोल का जो शैडो है वो इसके हाइट का 1 अपॉन रूट थ्री हो, then the altitude of the sun is 60 degree, तो क्या सन का जो अल्टीट्यूड होगा वो 60 डिग्री होगा। तो यहाँ पे देखिए जैसे मान लीजिए ये एक वर्टिकल पोल है ए बी और इस तरफ सन है, तो इस तरफ सन है तो इसका शैडो इस तरफ बनेगा, मान लीजिए बी सी इसका शैडो है और ये हो जाएगा एंगल ऑफ एलिवेशन। और यहाँ पे बोला था कि इसका जो शैडो है वो इसके हाइट का 1 अपॉन रूट थ्री है, तो मान लीजिए कि इसका जो हाइट है वो एच मीटर है, तो जब इसका हाइट एच मीटर होगा तो इसके शैडो का लेंथ कितना होगा। यहाँ पे बोला था कि जो शैडो का जो लेंथ है वो 1 अपॉन रूट थ्री है किसका, तो हाइट का, 1 अपॉन रूट थ्री ऑफ हाइट, यही चीज़ बोला था। तो यहाँ पे हो जाएगा 1 अपॉन रूट थ्री ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई, और हाइट यहाँ पे आप एच लेट किए हैं तो ये हो जाएगा एच, और इसको मल्टीप्लाई करिएगा तो ये आ जाएगा H upon under root three, यानी इसके जो साइडों का लेंथ आएगा वो आ जाएगा H upon under root three, तो ये आ गया H upon under root three. तो बोला था कि क्या जो एंगल आएगा वो 60 डिग्री आएगा। यहाँ पे देखिए बोल रखा एंगल 60 डिग्री आएगा, तो यहाँ पे निकाल के देखिए, मान लेते हैं ये एंगल है थीटा, तो एक ये साइड दे रखा एक ये साइड दे रखा, तो ये हो जाएगा पी, ये हो जाएगा बी, तो यहाँ पे टेन लेना होगा क्योंकि टेन में ही तो पी और बी का रिलेशन आता है, तो यहाँ पे ले लीजिए टेन थीटा, तो ये हो जाएगा A B upon B C, यहाँ पे पुट करिए वैल्यू, तो ए बी का वैल्यू है एच और बी सी का वैल्यू है एच अपॉन रूट थ्री। ये रूट थ्री ऊपर चला जाएगा तो ये हो जाएगा tan theta equal to root three ऊपर जाएगा तो ये हो जाएगा root three h upon h. अब देखिए एच से एच कटेगा तो यहाँ पे बच गया tan theta equal to root three. अब यहाँ पे देखिए रूट थ्री टेन में कितना डिग्री का वैल्यू होता है, टेन सिक्सटी का, तो यहाँ पे हो जाएगा tan theta equal to tan sixty. यहाँ से थीटा का वैल्यू निकालिए तो यहाँ से कंपेयर करिए, यहाँ पे एंगल है थीटा, यहाँ पे एंगल है सिक्सटी, तो यहाँ पे हो जाएगा theta equal to sixty degree. और क्वेश्चन में भी बोल रहा था कि क्या एंगल सिक्सटी डिग्री आएगा, तो सिक्सटी डिग्री ही आ रहा है, यानी स्टेटमेंट वन ट्रू है। इसके बाद देखिए statement two, if the sun's altitude is 45 degree, करा यदि सन का अल्टीट्यूड 45 डिग्री हो, then the shadow of a vertical pole is same as its height. तो वर्टिकल पोल का जो शैडो होगा वो उसके हाइट के सेम होगा। तो जैसे यहाँ पे देखिए, मान लीजिए ए बी एक वर्टिकल पोल है और इसका शैडो इस तरफ ले लेते हैं, बी सी है, और यहाँ पे बोला कि अगर सन्स का जो अल्टीट्यूड है 45 डिग्री है, मतलब ये वाला एंगल 45 डिग्री है, तो जब ये एंगल 45 डिग्री है तो इसका जो शैडो होगा वो उसके हाइट के सेम होगा, मतलब ये दोनों लेंथ सेम होगा, यही हमसे पूछ रहा है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप लगाइए, ये दोनों साइड के बीच में रिलेशन है तो टेन फोर्टी फाइव लगाइए, तो टेन फोर्टी फाइव इक्वल टू हो जाएगा A B upon B C, और यहाँ पे टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू पुट करिए तो ये हो जाएगा one equal to A B upon B C. यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करिएगा तो ये हो जाएगा A B equal to B C. तो यहाँ पे देखिए दोनों साइड आपस में क्या आ गया, इक्वल आ गया। और यहाँ पे बोला भी यही चीज़ था कि क्या दोनों ये जो साइडो है और उसके पोल का जो हाइट है दोनों आपस में इक्वल आएगा, तो इक्वल ही आ रहा है, यानी स्टेटमेंट टू भी सही है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि दोनों स्टेटमेंट तो सही है, लेकिन अब आपको देखना है कि क्या स्टेटमेंट टू का यूज स्टेटमेंट वन में हुआ है। तो अब आप देखिए स्टेटमेंट टू में आया था ए बी बराबर बी सी और स्टेटमेंट वन में आया था theta equal to sixty degree, तो टू का यूज वन में कहाँ हुआ, कहीं पे तो नहीं हुआ है। तो जब स्टेटमेंट टू का यूज वन में नहीं हुआ तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी।